दोस्तों आप सभी को राम राम। HDFC BANK आपको पता है फ्राइडे के दिन सबसे बड़ा लेगार्ड था और इसके कारण ही देखिएगा निफ्टी बैंक में आपको ज़्यादा परेशानी देखने को मिली, निफ्टी बैंक में ज़्यादा गिरावट देखने को मिली और निफ्टी 50 में भी देखिएगा काफ़ी बड़ा प्रेशर देखने को मिला और अगर रिलायंस सपोर्ट ना करता तो और भी ज़्यादा देखने को मिलता। लेकिन HDFC BANK के लिए मल्टीपल दो से तीन ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही हैं जिसमें कि एक अपडेट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कल निगेटिव खुल भी जाए डजेंट मैटर, लेकिन बाइंग आते हुए आपको देखने को मिल रही है। ब्लॉक डील्स देखिएगा, ब्लॉक डील्स हुई हैं कुछ चार स्टॉक्स में तकरीबन तकरीबन दस हज़ार करोड़ के आसपास, लेकिन उसमें टॉप पे नाम है HDFC BANK का। यानी कि जब आप HDFC BANK का स्टॉक सेल कर रहे थे तो यहाँ पे big player HDFC bank का स्टॉक बाय कर रहे थे। और अभी अब मैं आपको जो अमाउंट दिखाने जा रहा हूँ वो HDFC BANK के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे in the large cap segment, अगर आप लार्ज कैप सेगमेंट में कहेंगे तो टॉप क्वालिटी का स्टॉक HDFC BANK है। निफ्टी 50 में वेटेड नंबर वन पे है, निफ्टी बैंक में नंबर वन पे है। पंद्रह कंपनियों ने देखिएगा सिग्निफिकेंट ब्लॉक डील देखी है फ्राइडे को, जिसमें कि केवल इंडिविजुअली दस हज़ार करोड़ देखिएगा टोटल बाइंग आई है, तो जो डील आई है, लेकिन उसमें इंडिविजुअली अगर आप देखेंगे तो HDFC BANK में 5725 करोड़ देखिएगा led by HDFC bank, यानी कि जो सबसे ज़्यादा ब्लॉक डील आपको देखने को मिली है वो HDFC BANK में देखने को मिली है, और वो भी थोड़ी बहुत नहीं, 5725 crore with 43 block counts totalling to rupees 2446 crore. तो अगर आप देखेंगे तो इतना बड़ा देखिएगा कि क्रेज बड़े प्लेयर में HDFC BANK का बना हुआ है, तो इसकी कोई बड़ी वजह होगी। तो चलिए वजह भी मैं आपको बता देता हूँ कि जब स्टॉक गिरता है तो सब लोग भूल जाते हैं कि एक्चुअल में वो स्टॉक भाग क्यों रहा था, एक्चुअल में स्टॉक में इवेंट क्या बना हुआ है। तो इवेंट आपको पता है 10 दिन से 15 दिन बाद जो बड़ा इवेंट आपको पता है HDFC BANK में बना बड़ा हुआ है कि MSCI में इसका वेट क्या किया जा सकता है, काफ़ी हद तक बढ़ाया जा सकता है और बहुत प्रोबेबिलिटी है कि इसका वेट डबल कर दिया जाए। इस बेसिस पे बहुत बड़ा इनफ्लो इसमें देखिएगा HDFC BANK में देखने को मिलेगा। और आपको पता है कि अगर इस तरीके का foreign bank share holding now below 55%, its weight on the index is expected to increase from 4% to 8%। तो अगर ये डबल हो जाता है, यानी कि अब जो सबसे बड़ा हर्डल बन रहा था फॉरेन शेयर होल्डिंग, जिसको 55% से नीचे लाना था, वो तो हो गई। तो अब जो सबसे बड़ी हर्डल बन रही थी कि ये हर्डल कंप्लीट हो चुकी है, तो इस अपडेट को बिल्कुल भी नहीं भूलना है, क्योंकि ये आने वाली है, आई नहीं है अभी, ये एग्जीक्यूट होने वाली है। और जब ये एग्जीक्यूट होगी तो ये स्टॉक चाहे जो कर लीजिए भागेगा ही भागेगा, भले ये कल गिरे, परसों गिरे, 20 तारीख को गिरे, डजेंट मैटर। आप देख सकते हैं यहाँ पे आ, पूरा पूरा देखिएगा साढ़े चार परसेंट स्टॉक टूटा है, और उससे पहले थर्सडे को भी स्टॉक टूटा था दो से ढाई परसेंट। तो टोटल टोटल देखिएगा स्टॉक में काफ़ी अच्छी गिरावट हो चुकी है। अब ऐसे में सबसे इंटरेस्टिंग फैक्टर क्या आता है कि कल भी देखिएगा हो सकता है ये निगेटिव खुले, चूंकि HDFC BANK का एडीआर सात परसेंट डाउन है। बट द थिंग इज, गिरते टाइम कितने लोग इसको ग्रैब कर रहे हैं, ये सबसे बड़ी देखिएगा अपडेट है। तो अगर खुलने के बाद HDFC BANK में लिटिल बिट भी शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलती है तो Nifty Bank के लिए सबसे बड़ी राहत की बात होगी, सबसे बड़ी Nifty Bank के लिए राहत की बात होगी, और जो कि मोस्ट प्रोबेबल है, क्योंकि अगर आप देखेंगे इस तरीके की अगर ब्लॉक डील्स हो रही हैं स्टॉक के क्रैश होने के बाद भी, तो कहीं ना कहीं ये प्लस पॉइंट है HDFC BANK के लिए, और HDFC BANK के लिए प्लस पॉइंट है तो ये Nifty Bank के लिए भी है और निफ्टी 50 के लिए भी है। तो पूरी तरीके से प्रिपेयर्ड रहिएगा। अगर छः महीने तक, एक साल तक इस स्टॉक को होल्ड करना चाहते हैं तो HDFC BANK में आपको अच्छे मोमेंटम देखने को मिल सकते हैं। Be prepared for it. Ram Ram.